वृद्धशिव ने कहा, धर्मराज, वीरसेन के पुत्र नल नाम के एक महान राजा थे। वे शुभ गुणों में संपन्न थे। वे रूपवान और अश्व संचालन की कला में कुशल थे। वे सब राजाओं के शिरोमणि थे। उसी प्रकार, जिस प्रकार इंद्र समस्त देवताओं की शिरोमणि है, तेज में वे सूर्य के समान थे। निषद देश के वे राजा, ब्राह्मण भक्त, देवभक्त, सत्यवादी तथा एक अक्षौहिणी सेना के स्वामी थे। उन्हें जुआ खेलना भी अच्छा लगता था। वे उदार, जितेंद्रिय प्रजा की रक्षा करने वाले धनुर्धरों में सर्वश्रेष्ठ तथा साक्षात मनु के समान थे। उसी प्रकार उन दिनों विदर्भ देश में महापराक्रमी राजा भीम राज्य करते थे। वे शूरवीर तथा सर्वगुण संपन्न थे, किंतु उनके कोई संतान नहीं थी। अतः वे सदा ही संतान प्राप्त की कामना करते रहते थे। राजा भीम ने अत्यंत एकाग्रचित्त होकर संतान प्राप्ति के लिए परम प्रयत्न किया। उन्हीं दिनों उनके पास दमन नाम के महर्षि पधारे। धर्म के ज्ञाता तथा संतान की कामना करने वाले राजा भीम ने अपनी रानी को साथ लेकर उन तेजस्वी ऋषि का सत्कार किया। महायशस्वी दमन ने राजा पर प्रसन्न होकर उनकी पत्नी सहित उनको वर दिया कि उनके घर में तीन उदार पुत्र तथा एक कन्या रत्न प्राप्त होगा। कन्या का नाम दमयंती था और पुत्रों के नाम थे दम, दांत तथा दमन। वे सभी तेजस्वी थे। राजा के तीनों पुत्र सर्वगुण संपन्न, महावीर तथा अत्यंत पराक्रमी थे। कृशकटी वाली दमयंती अपने रूप, तेज, यश तथा सौभाग्य के कारण तीनों लोकों में विख्यात यशस्विनी हुई। जब उसने युवा अवस्था में पैर रखा, तब सौ सौ दासियाँ तथा सौ सौ सखियाँ सम्य रूप से अलंकृत होकर उनकी सेवा में प्रस्तुत रहने लगी। मानो देवांगनाएँ उसकी उपासना कर रही हो। नवद्य अंगों वाली वह लक्ष्मी के समान रूप की पराकाष्ठा में प्रतिष्ठित थी। उनके नयन विशाल थे। देवताओं तथा यक्षों के बीच भी वैसी सुंदरी कहीं देखने में नहीं आती थी। मनुष्यों के बीच तथा अन्य योनियों में तो वैसी सुंदरी उसके पूर्व न कभी देखी गई थी, न सुनी गई थी। उस बाला को देखने से ही सबका चित्त प्रसन्न हो जाता था। वह देवताओं की स्त्रियों की अपेक्षा भी अधिक सुंदरी समझी जाती थी। दूसरी ओर नल भी इस लोक के मनुष्यों में अति रूपवान थे। उनका रूप देखकर ऐसा जान पड़ता था मानो नल के आकार में स्वयं कामदेव ही मूर्तिमान हो उठे हैं। लोग कौतूहलवश दमयंती के समीप नल की प्रशंसा करते थे और निषदराज नल के निकट बार बार दमयंती के सौंदर्य की सराहना करते थे।
इस प्रकार निरंतर एक दूसरे के गुणों की चर्चा सुनते सुनते उन दोनों के बीच एक दूसरे को देखे बिना ही प्रेम का बीज अंकुरित हो गया और उन दोनों की वह कामना दिन प्रतिदिन ही बढ़ती चली गई। तब राजा नल उस कामदेव को अपने अंतर में छुपाए रखने में असमर्थ हो गए। वे अपने उपवन में जाकर एकांत बैठ गए। उसके बाद उन्होंने अपने उस उपवन में विचरते हुए कुछ हंसों को देखा। उन हंसों का रंग रूप स्वर्ण के समान था। नल ने उनमें से एक पक्षी को पकड़ लिया। तब उस आकाशचारी हंस ने राजा नल को संबोधित किया, राजन, आप मुझे मारे नहीं, मैं आपके किसी कार्य आ सकता हूँ। हे निषद नरेश, मैं दमयंती के पास जाकर आपकी ऐसी प्रशंसा करूँगा कि वे आपके अतिरिक्त किसी अन्य पुरुष को कभी अपने मन में स्थान नहीं देगी। हंस के ऐसा कहने पर राजा नल ने उसको छोड़ दिया। तब वे सारे हंस उठकर विदर्भ देश में जा पहुँचे। विदर्भ देश की राजधानी में जाकर वे सब हंस दमयंती के समीप धरा पर उतर गए। दमयंती ने भी उन विलक्षण पक्षियों को देख लिया। सखियों से घिरी हुई दमयंती उन पक्षियों को देखकर बहुत प्रसन्न हुई और वे तुरंत ही उनको पकड़ने का प्रयत्न करने लगी। तब वे हंस उस उपवन में चारों ओर फैल गए और वहाँ पर विद्यमान समस्त कुमारियाँ एक एक करके उन सभी हंसों का पीछा करने लगी। दमयंती जिस हंस के पीछे दौड़ रही थी, उसने मनुष्य की वाणी में बोला, हे दमयंती, निषिद्ध देश में नल नाम के राजा हैं। रूप में वे अश्विनी कुमार के समान सुंदर है। मनुष्य में उनके समान कोई अन्य नहीं है। हे सुंदरी, ऐसा प्रतीत होता है कि मानो स्वयं कामदेव ही नल का रूप धारण करके मूर्तिमान हो बैठे हैं। यदि तुम उनकी पत्नी बन जाओ तो तुम्हारा जन्म तथा रूप दोनों सफल हो जाएँगे। हम लोगों ने देव, गंधर्व, मनुष्य, नाग, यक्ष तथा राक्षस देखे हैं, किंतु हम लोगों ने उनके सम्मान कोई पुरुष नहीं देखा। तुम रमणी संसार में रतन रूपा हो और राजा नल पुरुषों में रतन है। विशिष्ट नारी के साथ विशिष्ट पुरुष का समागम बहुत गुणकारी होता है। हंस के ये कहने पर दमयंती ने उससे कहा, हे हंस, तुम नल के पास जाकर भी इसी प्रकार की बातें कहना। विदर्भ राज की पुत्री को तथास्तु कहकर वह हंस फिर निषद देश में आया और उसने नल के निकट ये सब वृतांत कह दिया। दमयंती ने जब से हंस की बातें सुनी थी, तब से नल के प्रति उनका प्रेम और भी गहना हो गया था। उसके बाद वे सदा ही नल का चिंतन करती रहती थी। उसके मुख का रंग फीका पड़ गया था। वह दिन प्रतिदिन दुबली होने लगी थी। वह हर समय दीर्घ श्वास छोड़ती रहती थी। नल के ध्यान में लीन होकर वह ऊपर की ओर निहारती रहती थी। देखने में वे उन्मत्त सी प्रतीत होती थी। उसका शरीर पीला पड़ने लगा था। काम वेदना से उसकी चेतना विलुप्त सी हो जाती थी। उसके लिए न सोने में कोई रस रह गया था, न बैठने में और न किसी प्रकार के किसी उपभोग में। वह ना तो रात को सोती थी और ना ही दिन को, और बार बार वह रो उठती थी। उसकी उस अवस्था को उसकी सखियों ने समझ लिया था। तब दमयंती की सखियों ने विदर्भराज को दमयंती की उस अवस्था के बारे में जानकारी दी। दमयंती की सखियों से ये समाचार सुनकर राजा भीम चिंतित हो गए। वे जानना चाहते थे कि वह कौन सा महत्वपूर्ण कार्य है जो उनको अपनी पुत्री के सुख के लिए करना चाहिए। वे ये भी जानना चाहते थे कि किस कारण उनकी पुत्री इतनी दुखी दिखाई देती है। बहुत कुछ सोच विचार कर लेने पर वे राजा समझ गए कि उनकी पुत्री यौवन प्राप्त हो गई है और दमयंती का स्वयंवर रचना ही उनको अपना विशेष कर्तव्य लगा। ये समाचार सुनकर कि दमयंती का स्वयंवर होने वाला है और राजा भीम का वह महत्वपूर्ण निमंत्रण पाकर सारे राजा विदर्भ नगरी की ओर चल पड़े। उन राजाओं के हाथियों तथा घोड़ों के घोष ने वसुंधरा को गुंजा दिया। उन राजाओं के साथ विचित्र प्रकार की मालाओं तथा आभूषणों से भली भांति सजे हुए बहुत से सैनिक देखे गए। महाबाहु राजा भीम ने उन राजाओं का आदर सत्कार किया। इसी समय देवताओं के दो प्रमुख ऋषि, देवर्षि नारद तथा पर्वत भ्रमण करते हुए इंद्रलोक में जा पहुँचे। उन दोनों ने देवराज इंद्र के भवन में प्रवेश किया। तब नारद जी ने कहा, हम लोग तो समस्त स्थानों पर ही कुशल पूर्वक रहते हैं। संसार के समस्त राजा लोग भी सकुशल पूर्वक है। नारद जी की बात सुनकर बल तथा वृत आदि असुरों का संहार करने वाले इंद्र ने उनसे प्रश्न किया, हे मुनि, जो धर्मज्ञ राजा अपने प्राणों का मोह त्याग कर युद्ध करते हैं और पीठ ना दिखाकर लड़ते समय किसी शस्त्र के आघात से ही मृत्यु को प्राप्त होते हैं, उनके लिए हमारा ये स्वर्गलोक अक्षय हो जाता है। और जिस प्रकार यहाँ पर मेरी प्रत्येक कामना पूर्ण होती है, उसी प्रकार उनकी भी प्रत्येक कामना यहाँ पूर्ण होती है। किंतु अब वे शूरवीर क्षत्रिय लोग कहाँ हैं? अपने उन प्रिय अतिथियों को आजकल मैं यहाँ आते हुए नहीं देख रहा हूँ। इंद्र के ऐसा पूछने पर नारद ने उत्तर दिया, मैं वे कारण बताता हूँ जिससे कि राजा लोग आजकल यहाँ नहीं दिखाई देते। विदर्भराज की पुत्री दमयंती नाम से प्रसिद्ध है। उसने अपने रूप के द्वारा संसार की समस्त सुंदरियों को मात दे दी है। हे इंद्र, अब शीघ्र ही दमयंती का स्वयंवर होने वाला है और सारे राजा तथा राजकुमार उस स्वयंवर में जा रहे हैं। हे इंद्रदेव, दमयंती संसार में रत्न रूपा है, इसीलिए सब राजा लोग उनको प्राप्त करने की विशेष अभिलाषा करते हैं। ये बातें हो ही रही थी कि देवताओं में श्रेष्ठ लोकपालगण अग्नि के साथ इंद्र के पास आ पहुंचे। इसी बीच उन सब लोकपालों ने नारद जी की वह बात सुनी और सुनते ही वे सब हर्ष से उल्लासित होकर बोले, हम लोग भी उस स्वयंवर में जाएंगे। इसी के साथ वे सब देवता अपने अपने सेवकों तथा वाहनों को साथ लेकर उस विदर्भ देश में आ गए, जहां समस्त भूपाल पहुंच चुके थे। राजा नल ने भी राजाओं के उस समागम का समाचार सुना। स्वयंवर के लिए उदार हृदय राजा नल भी उस ओर चल पड़े। देवता लोग भी अपने मार्ग से जा रहे थे। तब उन देवताओं ने पृथ्वी पर राजा नल को देखा। अपने अद्भुत रूप के कारण राजा नल ऐसे लग रहे थे मानो साक्षात कामदेव जा रहे हो। सूर्य के समान उज्ज्वल राजा नल को देखकर वे लोकपालगण उनके रूप और वैभव पर विस्मित हो गए। उन देवताओं ने एक क्षण के लिए दमयंती को पाने का संकल्प त्याग दिया। तब उन देवताओं ने अपने विमानों को अंतरिक्ष में ही रोक लिया और नीचे उतरकर वे लोग राजा नल से बोले, हे निषदराज नल, आप सत्यव्रती हैं, नरोत्तम हैं, आप हम लोगों की सहायता कीजिए, आप हमारे दूत बन जाइए, आप हमारे दूत बन जाएं। राजा नल ने उन देवताओं से उनकी सहायता करने की प्रतिज्ञा की। राजा नल हाथ जोड़कर उन देवताओं के पास पहुंचे और पूछने लगे, आप लोग कौन हैं और वे कौन हैं जिनके पास आप मुझे दूत बनाकर भेजना चाहते हैं, और वे कौन सा कार्य है जो मुझे संपन्न करना होगा? आप लोग सब बातें मुझे ठीक ठीक समझाएं। नल के द्वारा इस प्रकार पूछे जाने पर इंद्र ने कहा, हम लोगों को आप देवता समझें, हम दमयंती को पाने के लिए आए हैं। हे राजन, मैं इंद्र हूँ, ये अग्नि है, ये जल के स्वामी वरुण है और ये मनुष्यों की देह का अंत करने वाले यम हैं। आप दमयंती के पास जाकर उनको हमारे आगमन का समाचार दे दीजिए। आप उससे कहिए, महेंद्र आदि लोकपालगण तुमको देखने के लिए आ रहे हैं। इंद्र, अग्नि, वरुण और यम, ये देवता तुमको प्राप्त करना चाहते हैं। तुम उन लोगों में से अपनी इच्छा अनुसार अपना पति चुन लो। इंद्र के ऐसा कहने पर राजा नल हाथ जोड़कर बोले, मैं भी उसी उद्देश्य से जा रहा हूँ जिस उद्देश्य से आप लोग जा रहे हैं। अतः आप लोगों को मुझे दूत बनाकर नहीं भेजना चाहिए। जिस पुरुष के मन में किसी स्त्री को प्राप्त करने का संकल्प जन्म ले चुका हो, वह पुरुष उस स्त्री को किसी अन्य पुरुष के लिए कैसे छोड़ सकता है? अतः आप लोग मेरे इस कथन के लिए मुझे क्षमा करें। देवताओं ने कहा, हे निष हे निषद नरेश, आप इसके पूर्व ही हम लोगों का काम करने की प्रतिज्ञा कर चुके हैं, फिर आप इस प्रतिज्ञा का पालन किस प्रकार नहीं करेंगे? हे नरेश, आप दमयंती के पास जाइए जरा भी देर मत कीजिए। उन देवताओं के ऐसा कहने पर राजा नल ने फिर उनसे पूछा, विदर्भ राज के सभी प्रसाद सुरक्षित हैं, मैं उनमें प्रवेश किस प्रकार पा सकता हूँ? तब इंद्र ने उत्तर दिया, आप वहां प्रवेश पा सकेंगे। तब राजा नल तथास्तु कहकर दमयंती के प्रसाद में चले गए। वहां उन्होंने देखा कि विदर्भ की राजकुमारी अपनी सखियों से घिरी हुई शोभायमान है। वह परम सुंदरी दमयंती अपनी देह की कांति के कारण दीपायमान थी। उसके अंग प्रत्यंग अत्यंत सुंदर थे। उसकी कटी कृश थी। उनके नयन बहुत सुंदर थे। अपने तेज के प्रताप से वह चंद्रमा की प्रभा को भी फीका कर रही थी। उस मनोहर मुस्कान वाली राजकुमारी को देखते ही राजा नल की काम वेदना जाग उठी। किंतु सत्य का आचरण करने के अभिलाषी राजा नल ने उस काम वेदना को अपने अंतर ही रोक लिया। तब निषदराज राजा नल को वहां पर आया देखकर अंतापुर की सारी सुंदरियां चकित रह गई और वे सब सुंदरियां राजा नल के तेज को देखकर वशीभूत होकर अपने अपने आसनों से उठ खड़ी हुई। उन सब ने विस्मय से भरकर अत्यंत प्रीतिपूर्वक राजा नल की प्रशंसा की। उन्होंने राजा नल से वार्तालाप नहीं किया, किंतु मन ही मन वे सब उसकी पूजा कर रही थी। वे सोचने लगी, आहो, इन महात्मा का रूप और इनकी कांति, इनका धैर्य, ना जाने ये कौन है। देवता, यक्ष, गंधर्व, ये ऐसे ही कुछ होंगे। राजा नल के तेज से वशीभूत होकर वे लजीली सुंदरियां उनसे कुछ भी न कह सकी। तब मुस्कुराकर बातचीत करने वाली दमयंती ने आश्चर्यचकित होकर और मुस्कुराकर वीरवर राजा नल से पूछा, आप कौन हैं? आपके समस्त अंग प्र... आप मेरे हृदय में काम वेदना जगा रहे हैं। आप एक देवता के समान यहाँ आ पहुंचे हैं। मैं आपका परिचय पाना चाहती हूँ। आप इस अंतःपुर में किस प्रकार प्रवेश कर पाए? आपको यहाँ आते समय किसी ने देखा क्यों नहीं? मेरा ये कक्ष तो सर्वथा सुरक्षित है और यहाँ के राजा का शासन भी उग्र है। विदर्भ की राजकुमारी द्वारा इस प्रकार कहा जाने पर राजा नल ने उत्तर दिया, कल्याणी, तुम मुझे नल समझो, मैं देवताओं का दूत बनकर यहाँ आया हूँ। इंद्र, अग्नि, वरुण तथा यम, ये देवता तुमको प्राप्त करना चाहते हैं। उन देवताओं में से तुम्हें जो भी उत्तम लगे उसी को तुम अपना पति चुन लो। उन्हीं देवताओं के प्रभाव से मैं इस कक्ष में प्रवेश कर सका हूँ और मुझे किसी ने नहीं देखा। कक्ष में प्रवेश करते समय मुझको ना तो किसी ने देखा है और ना रोका है। हे देवी, देवताओं ने इसी उद्देश्य से मुझको यहाँ भेजा है। ये सब सुनकर तुम्हारी जैसी इच्छा हो वैसा निश्चय करो।